इसे टेर में Windows 10 इछाता है, एक दीन उससे अफ्ड़ेट के लिए पप पता है, वो अफ्डेट पे क्लिक करते है zar ¿्यह व कुछ ही देर में Windows 10 का Windows 11 मिल जाता है उससे खुश होना चाहिए था लेकिन उप्रिषान होता है вос कि वहाँ पे Windows 11 की कुछ अलग सेटिंग देखके वह चक्रा जाता है कि यहाँ पर मैं टासबार हाइड कैसे करूँ यहाँ पर मैं कंट्रोल पैनल को कहाँ पर डूंडू मैंने गलती से अपडेट कर लिया तो मैंने का यार पगला गए हो क्या यार विंडोस 10 से लोग Windows 11 में अ इसमें कोई डिपिकल्टी नहीं है तो उसने पोला नहीं यार कुछ ऑप्शन मिलने रहे तो इसलिए मैंने सोचा कि यार इसकी उपर एक डेडिकेटेड वीडियो होना चाहिए और आपका भी यह डाउट हो सकता कि अगर आपने विंडोस 11 का लैप्टॉप ले लिया तो व उसने कैसे एकसिस करना है इवन आप अपने फोन को विंडोस 11 के अंदर कैसे कनेक्ट कर पाओगे यह भी मैं आपको बताने हो तो धेर सारी इंट्रेश्टिंग सेटिंग्स यहां पर होनी वाली तो अगर आप इंट्रेश्टिंग हो यह सेटिंग सीखने के लिए ऐसी वैस तो चलिए पहले सेटिंग की तरफ तो हम बढ़ेंगे लेकिन सबसे पहले मैं बता हूँ कि इन पचास सेटिंग्स के मैंने पीडिया नोड्स भी तायार करके रखे और वो नोड्स आपको बिल्कुल फ्री में मिलेगी उसके लिए आपको करना क्या है आपको डिस्क्रिप् चैनल नाम का फोल्डर मिलेगा उसके अंदर कंप्लीट टेक्नावजी चैनल नाम का फोल्डर मिलेगा जहां पर देर सारी नोड्स हो गया हमेशा रखता हूँ तो वहाँ पर ही आपको यह नोड्स मिलेंगे फ्री में इबुक डाउनलोड करने के लिए मिलेगा पूरे पच प्सक्राइब हुआ करके यहां पर तो प्सक्राइब है उसके बाद यहां पर टास्क भूर करने के लिए ऑपशिन मिलेगा मैं आपको या पर फोकस करने के दिखा रहा हूँ अगर आप यह टास्क विह नियुक्स करते हो तो आप नीचे देख सकते है आप पके यह अपने यहां पर desktop 2, मतलब fresh desktop अगर हमें चाहिए जहाए, जहां पर कुछ भी आप्लिकेशन हमारी open नहीं, तो हम यहां से ले सकते हैं, या पिर यहां पर क्लिक करके हमारी फिर से desktop 1 पे हम मुह कर सकते हैं, या नया open किया और desktop यहां से बन भी कर सकते हैं, तो ऐसे आप टास्क वीव का मैं आपको बताने हो लो कि मैं यहां पर Windows 11 इंस्टोल यहां पर सेंटर में आ चुके यह सारे के सारे आइकॉन लेकिन मुझे Windows 10 के आदत पड़ी है, जो कि Windows 10 ड्रें में जो आइकॉन से left-side में ने ती, यहां पर आप जाकर इसे left करोगे तो यह left side में आ जाएगा तो यह एक इंट्रेस्टिंग सेटिंग याद रखो यहां से आप left कर सकते यहां से आप सेंटर कर सकते अब बढ़ते सेटिंग नमबर 3 की तरह आप अब मैं taskbar hide करना चाहतू जैसे इंट्रो बाट में देखा ना का taskbar hide था तो मैं hide कर सकता हूँ कैसे hide करना है वो भी देखिए आपको same setting पेज पे आना है जैसे कि हमने यहां पर right click करके taskbar setting लाया आना उसी page पे ही आपको एक और setting मिलेगी जिससे आप taskbar को hide कर सकते तो यहां पर अब देख पाएंगे नीचे जो taskbar behavior से उसी में आपको मिलेगा automatically hide the taskbar यहाप यह जैसे आप click करोगे taskbar गाहब तो अब मैंने taskbar तो hide कर दिया लेकिन आएगा कब यहापे मैं इसे minimize कर देता हूँ अब यहापे taskbar तो आपको नहीं दिखाया दे रहा है तो taskbar कब आएगा जब माउस फंटर यहापे नीचे लेकिया होगे तो taskbar आपको दिखाया देगा माउस फंटर ऊपर लेते यह फिर से hide नीचे ले लो फिर से show क्या बात है तो taskbar settings में यह setting number 3 ती अब बढ़ते है setting number 4 की तरह अब देखो कि taskbar की उपर आपके यहाप एक Chrome browser उपन है Microsoft word उपन है दो चार एप्लिकेशन उपन है इन सभी को एक सथ अगर minimize करना है तो right side में mouse लेकिया जो एकदम right side में taskbar के right side में right bottom corner में यहाँ पर देख सकते हैं आप mouse pointer में कहां पर लेकिया हो चाहिए तुम्हें एक पर focus भी करके दिखा तो आपको एक छोटी सी line दिखाई दे रहे हैं अगर आप notice करोगे तो और यह date जो है ना basically date and time उसके right side में आना है और यहाँ पर आकर mouse pointer से click कर देना है जैसे आप क्लिक करोगे सारे application यहाँ पर minimize हो जाएंगे दुबार क्लिक करोगे सारे reopen हो जाएंगे सारे minimize सारे reopen तो यह जो option है अगर आपके case में नहीं आ रहा है तो setting कहा पर जो taskbar setting option है इसी में ही आपको taskbar behaviors में जहाँ पर automatically hide the taskbar था उसी के नीचे आपको यहाँ पर दिखा सपे setting आपको पता होनी चाहिए ऐसी settings है जिसकी जानकारी आपको ज़रूर होनी चाहिए तो अगर अभी मैं minimize करता हूँ इसको तो यह काम हो रहा है अब बढ़ता है setting नमबर 5 कि अब setting नमबर 5 में मैं आपको बताने आलो कि system tray icon अगर आपको hide show करना है अब system tray icon क्या होता है basically यहां पर taskbar पर देखिए एक arrow आपको दिखाए दे राइट इस arrow पर अगर क्लिक करेंगे उल्टा भी दिखाए दे रहे ना यहां पर क्लिक करो जैसे आप क्लिक करोगी system tray icon यहां पर डेर सरे icon से तो आप उसे भी change कर सकते taskbar setting वाले इसी panel से यहां पर ही आपका cursor रहना चाहि system tray icon पर आप क्लिक कीजिए जैसे आप क्लिक करोगी open होगा और hidden icon में तो यह देखिए यहां से system tray icon यहां पर देखिए अभी show हो रहा है दिखाए दे रहा है अब मैं इसे off करना चाहता हूँ तो यहां से मैं off कर सकता हूँ तो यह थी setting नमबर 5 अब बढ़ते setting नमबर 6 के तर चाहता हूँ मैं start में जाऊंगा फिर यहां पर search करूंगा word फिर उसके बाद start करूंगा time लगेगा तो मैं इसे taskbar की उपर pin करके रखना चाहता हूँ यहां पर जैसे chrome browser रखाया ऑपर रखाया Microsoft Edge रखाया वैसे मैं word को रखना चाहता हूँ तो यह word application की उपर आपको यहां प पिन फ्रॉम टासबार नहीं चाहिए तो अन पिन करो चाहिए तो वहां पर करो तो इससे क्या होगा कि आपका application जो आपको frequently यूज करना है वो टासबार पर पिन रहेगा तो quickly start हो जाएगा तो अब बढ़ते है setting number 7 के पर अब हमारे setting number 7 जो है वो desktop icon के बारे में जैसे यहां अधैर सरे icons आपको दिखं यहां प्रोग्राम और जिसमें नहीं प्र decor प्रोग्र्म और जिसमें पर फेसिर माइक् मैक्लोप भाड कहा एक अबर लेकिन यह प्रोग्राइम नहीं है मतलब यह फाइल है और यह तो अब यहां पर मुझे टैली का एक प्रोग्राम चाहिए लेकिन यहां पर है नहीं मेरे कंप्पीटर में डी कुरूंगा तो यह के साथ मैंने 110 से भी ज्यादा चाप्टर से एक कोर्स डिजाइन किया जिसमें सर्टपिकर के साथ यह कोर्स हमारे एप पे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा इन एप वीडियो डाउनलोड भी है इस एप्लिकेशन के पर वीडियो डाउनलोड परके वीडियो भी स्टाइब हो तो यहां पर कोई ऑप्शन ही नहीं है डेक्स्टप पे शौट्ट कॉट बनाने के लिए तो आप कैसे करेंगे तो आपको यहां पर सिंपल जाना आ है ओपन फाइल लोकेशन पर यहां पर कोई आपको शॉर्मोर ऑप्शन में यहां पर विंडोज 11 आइसलिए show more option, windows 10 ने तो right click में ही direct option मिल जाएगा आपको send to तो आपको show more option में जाना है और show more options में अंदर show more options के अंदर आपको send to option मिलेगा, desktop create shortcut दिखाई दे रहा है, तो यहां से आप इसका shortcut बना सकते है तो ऐसे कोई भी file का, file का याद रगे फाइल का, program का आप shortcut बना सकते हैं कोई भी file होने तो, word, excel, कोई भी file तो आप उसका shortcut directly desktop बना सकते हैं जैसे example, elod drive में आपकी एक file बढ़ी important और वो आपको daily access करनी है तो आप यहाँ पर right click करो और यहाँ पर जाकर उसको show more options और यहाँ पर send to create desktop तो अभी मैं दिखाना चाहूँगा इसे मैं minimize कर देता हूँ अब आप देख सकते हैं यहाँ पर एक shortcut है यहाँ पर tally prime का भी shortcut आ चुका है तो create desktop shortcut useful tip से अच्छी लगी तो like करना अब बढ़ते हैं next setting के लिए setting नमबर 8 compress and extract file अब हमें compress करने की जरूद क्यों पढ़ती है पहले मैं बताते तो जब आप किसी को कुछ files email कर रहे हो नो तो एक साथ 10 वारा file आप email करते हैं तो size बड़ी जह हो जाती है और एक साथ 10 वारा file select करना फिर वो अलग-अलग file दिखाए दीती तो आप सभी को एक साथ एक folder में डालो और उसे compress करो याद रोखो अगर आप folder attach करने जाओगे email के अंदर तो folder तो attach होता नहीं compress file attach होती है याद रोखो दूसरी चीज़ है कि file के size reduce करनी है तो भी आपका यह compress जो इना basically काम आता है अब इसमें कुछ files मैंने डाल दी जैसी यह 10 most important है ना इसको मैं directly drag and drop कर देता हूँ या copy paste करेंगे तो वीचे लगए यह वाली file मैंने डाल दी ऐसे दो-चर फाइल मैंने इसके अंदर डाल दी IMP files अब इन सभी files को मैं करूंगा right click इसके उपर और इसे आप जैसी email से send करोगे एक तो इसका file size कम हो रहेगा जैसे इसकी size आप देखोगे right click करो और show more option में properties directly properties भी मिल जाएगा यहापे देखिए 26kb है आप इसके उपर right click करके आप जब properties में जाओगे तो इसमें आपको दिखाए देगा 23kb यहापे ज्यादा files नहीं लेकिन बड़ी files रहेगी तो वहापे कम होती ही नाम ही उसका compress है और यह zip file नाम ही उसका विसकी तो इसे unzip कैसे करें एक्स्ट्रैट कैसे करें वह भी आपका डाउट रहेगा कि जीप कि है अभी हमने download कर लिया जीप तो उसे कैसे करें क्योंकि मेरी बहुत सारी practice files जीप फाइल रहती है तो आपको क्या करना है इस फाइल क करना है और extract all जैसे आप extract all करोगे तो एक pop-up आएगा वो बोलेगा कि IMP files नाम का folder generate होगा और extract हो जाएगा तो मैं extract करूंगा तो यहाँ पी आप देख सकते वह files यहाँ पे extract होके आ चुकि अब यह folder दुबारा इसलिए आ रहा है क्योंकि IMP files नाम का एक desktop पे अल्रेडी folder था लेकिन आपको idea आ चुका है कि compress करना मतलब क्या होथा और extract करना multiple files को एक folder में डालो drag and drop करके उसके बाद उसके पर rightly करो compress करो सो अब बढ़ते है setting number 9 की पर सेटिंग नमबर 9 में मैं आपको बताने हो एक presentation से रिलेटेट सेटिंग्स बैसिकली क्या है यह सेटिंग्स जैसे मैं आपको कुछ प्रेजेंट करना चाहता है या आपको कुछ चीज उसको जूम करके दिखानी है तो विंडोज और प्लस बटन दबाओगे तो यह जूम हो तो यह माउस पर मैं यहां पर रखा तो यह यह त्रीक आपको जाने क्योंगे आप विंडोस फ्लस डारेक्लिक बीकरने जाओगे तो आपके केस में ऐसा नहीं होगा तो होगा जैसे आप विंडोज प्लस दबाओगे तो आपके सामनी यह दैललाव वोक्स आता है याद सेटिंग इसे में मिनिमाइज कर देता हूं यहां पर इसका प्रसंटेश थोड़ा सा बढ़ा देता हूं तो यह ऐसा यह दिखा दे रहे ना आपको लेंस ऐसा रहता है यह पूरे स्क्रीन जूम करनी है तो मैं लेंस नहीं बैसे यहां पर यहां पर चीज याद रखनी है कि जहां पर मेरा बाउस है वहां पर फोकस रहें अंचेक रहते हैं जब आप विंडू पहली बार इंस्टॉल कर लें तो यह सारे चेक रहते हैं माउस पॉइंटर यह एक ही चेक रहतना है यह सेटिंग अच्छे से कर लो फिर आप विंडोस प्लस करो, विंडोस माइनस करो, मेरी तरह अगर ट्यूटर हो तो आपको इसकी जरूरत बहुत पढ़ सकती है, तो जरूर करो यह से, बच्चों को आप पढ़ा रहो एक स्क्रीन पे तो उस टाम पे विंडोस प्लस करके बताओ, पीछे जो बच्चा बैटा है उसको दिखाई नहीं देता है, आपको लगता है आपको आप नजदीक बैटाओ, लेकिन समझ लो आपकी बच्चों की प्रॉब्लम समझना सीखो, अगर आप एक ट्यूटर हो तो फिलाल तो नेक्स सेटिंग की तरफ बढ़े, यह सेटिंग नमबर 10 जिसमें मैं आपको बत ओपरडीस में नहीं जाओंगा मैं, शो more options में जाओंगा और इसमें manage option आपको मिलेगा, Windows 11 में आपको इस तरह से manage option मिलेगा, Windows 10 में डीरेक राइट करने के बाद ही manage option मिल जाता है, manage option में जाओर यहां पर इसमें पे कलीक क्लिक करो, इसमें लोड होने क लिए कभी कभी टाम लग सकता है depending on your computer speed और यह लोड हो चुका है फिलाल मेरे case में यहां पर देख सकते हैं मेरे पास एक डिस्क जिरो डिस्क वन यह दो अटैच है तो डिस्क अटैच है और डिस्क जिरो में कितने ड्रायूज है और डिस्क वन में कितने ड्रायूज है तो मैंने एक यहां पर SSD लगाई है और एक hard दीज भी लगाई है जो कि है hard दी से 1000GV की एक SSD है मेरा 250-260GB का असफास लगबग तो आप देख सकते हैं यह आपके दोनों हैं आपके कंप्पीटर में कितने hard drives लगे हैं hard drive तो यह बिसिकली hard drive या फिर श्रोरेज ड्रोई बिसिकली क्योंकि यह आप तो यह आपको दिखाई देगा यह सेटिंग्स भी याद रखो अब बढ़ते हैं सेटिंग नंबर 11 नेक्स सेटिंग है अगर आपको डेक्स्टॉप का यह जो फोल्डर या कोई भी फाइल है आपको डिरेक्ली या फिर आपको एक्सेट्रॉड्र ड्राइव में उसकी पर राइट लिक करने के बाद आपको क्या करना है वही सेम ओप्षेंस में जाना है और यहाप मैंने डेक्स्टॉप शॉटकट आपको बोला था तो यह फाइल यहां से डाइरेक्ली उसका एक कॉपी बनेगा और मेरी काड लगा दिया है यह उपर ओपन भी हो चुका है अब मैं दुबारा एक काम करता हूँ इसे क्लोज करता हूँ और राइट लिक करता हूँ या कोई भी ड्राइव की फाइल हो सकती है राइट लिक शो मॉर ऑप्शन और सेंट तू यहां पर आप देख सकते डैरेक्ली म अंदर फाइल टेक्स्टॉप से कोई भी फोल्डर से अंड कर सकते कॉपी कर सकते तो सेटिक नमबर 12 की तरफ बढ़ते बढ़ते कैं अब यह जो सेटिंग है बेसिक सेटिंग है जैसे कि डेक्स्टॉप का बैक्राउंड डेक्स्टॉप का जो ऑल पेपर होता है उसे कैसे बदलेंगे यह बहुत सारे दोस्तों को आता भी होगा जिनको नहीं आता है वो ध्यान से देखिए सिंपल राइट लिक करना है परसनलाइज यहां पर आपको जो ऑप्शन दिखाए देरा है राइट लिक के मेनू में उसमें जाना है और यहां पर आपको बैक्राउंड ऑप्शन में यहां पर धेर सारे बैक्राउंड जो दिये है इसमें से धेर सारे तो नहीं है इतने थी में यह चूज कर सकते हैं जैसे मैं इस पर क्लिक किया यह पहले नंबर पर आ चुका है और मैं इसे मिनिमाइज करके दिखाता हूँ वाओ इंट्रेस्टिंग लेकिन रुको अब मैं दूसरा कुछ अप्लाई करना चातू अपना खुद का फोटो अगर अपलाई करना चाता हूँ तो चूज फोटो यहां पर जाकर ब्राउज फोटो में जाओ और आप यहां पर अपना कोई-एक एक फोटोड कर सकते हैं तो जैसे मैंने यहाँ पे एक image select कर ली है यहाँ पे आप देख सकते image आ चुकी है and let me see on desktop also यहाँ पे image आ चुकी है right आप उसे stretch, tile, center कैसे present करना चाहते हो यह आप यहाँ पे रख सकते है right so depend तो आप यहाँ पे वह select कर सकते हैं मैं यह background नहीं रखना चाहता हूँ जो पहला background था यहाँ पे मैं set करना चाहते हूँ तो इस तरह से आप background बदल से हूँ अब setting number 13 में मैं आपको बताने करो colors, themes वगरा कैसे change करते हैं तो same right click करो personalize बे जाओ जहाँ पर अपने background देगा तो उसी के नीचे आपको colors, themes and lock screen option मिल जाता है basically colors में क्या होता है कि जैसे आप color पे click करोगे फिलाल हमारा यह color selected है तो कि आप यहाँ पे button भी देख सकते है इसे मैं यहाँ पे color change करता हूँ तो आप देख सकते है बटन का भी change हो रहा है तो ऐसे बहुत सरी जगह पर यहाँ पे color change हो जाएगा right colors theme ही change हो रहा है theme slack कर सकते है जो कि यहाँ पे दिया है तो तो theme change करना है तो तिम चेंज कर की भी देख सकते अगर आप ने दुसरा theme लिया तो यहाँ पे देख सकते её dark theme यह थोड़ा सा apply हो चुका है अगर आपने यह theme टेम किया तो किस तरह से है you can choose theme according to your requirement आपको लगता है कि भाई यह पहला ओला theme अच्छा है तो यह theme आप पॉपी से यहाँ पर लाके रख सकते हैं और theme के अलओ यहाँ यहाँ पर lock screen का भी image आप change कर सकते हैं lock screen पर फिलाल यह apply हैं तो आप दूसरा कुछ apply करना चाहते हैं lock screen lock screen मतलब जैसे में windows L करूँगा अभी मेरा screen recording चलो इसलिए मैंने दिखाऊंगा लेकिन जैसे वो lock screen आता है जैसे computer start कर तो password डालने के लिए था तो वो lock screen का जो screen है basically वो आप यहाँ से बदल सकते हैं तो colors, themes and lock screen यह मैंने आपको बताया है अब हम start menu से related setting देखेंगे setting नमबर 14 में तो इसमें मैं right click कर रहा हूँ और परस्नलाइज के अंदर ही आपको background colors, themes, lock screen यह नीचे आपे start menu से related setting में लिए तो आपको layout कैसे रखना है इसा रखना है जहां पर आपको recommended apps नीचे आ जाएंगे दो जैसे मैं start पे click करो यह देखिया मैं start open करके दिखा तो आपको उपर सारे आपको pin app दिखाए दे रहे नीचे आपके recommended app दिखाए दे रहे तो recommended app आपको जादा चाहिए तो यह वाला layout ले सकते और यहां पर highlighted दिखा सकते हैं so show most use apps अगर आपको most use जो आप use करते आप वो दिखाने चाहिए आपको start menu में तो आपको यहां पर most use जो आप use करते हैं वो यहां पर दिखाएगा अगर यह आपने on रखा तो राइट और नीचे एक आपको folders option दिखाए दे रहा है जहां पर click करने के बाद आ आपको दिखाता हूं जैसे मैंने यहां पर file explorer यह folder आड कर दिया यह दिखे मैंने इनावल कर दिया है अब मैं यहां पर start पर click करता हूं यहां पर देखेंगे नीचे आपको folder मिल रहा है file explorer तो इस तरह से आप यहां पर folder आड भी कर सकते start menu के अंदर तो यह थी setting number 14 अब बढ visit visit da font.com जहां पर free में font मिलते हैं तो यहां पर कोई भी font आपको अच्छा लग रहा है वह आप download कर सकते हैं पर font install कैसे करते हैं यह याद रखी setting जैसे आप download करोगी यह एक zip file open होगी जिसके बारे मैंने भी zip file को आप direct open करोगी तो भी चलेगा unzip करने की जरूरत नी क्यूंकि यहां पर font direct run कर सकते हैं डबल क्लिक कीजिए दिखिए इसका font का जो फाइल है यह otf file या ttf file रहता है true type font या open type font तो basically open type font यहां पर देख सकते हैं तो यहां पर इस font को double click करना है और यहां पर install button पर click करना है यहां से आप font install कर सकते हैं अब सारे के सारे font install हो चुके हैं आप आपको देखने इंस्टॉल फॉल्ड फॉल्डर आपको मिल जाता है याद रखिए और उसमें आपके सारे font दिखाए देंगे जो भी फॉंड आप इंस्टॉल करोगी आप यहां से इलेट करना चाहते हैं तो उससे से लेक करके आप डिलीड भी कर सकते हैं अब बढ़ते है इस सेटेश्टञ नबर सीक्श्टिंग के टिखर आपको अब कई एक हमारा डिस्प्ले होता है जैसे आप बिल्ING काउंटर पर होगया देखोगे जैसे जो लोग स्टेंट ओके काम करते हैं अयसा लगया हो रहता है। हो उनको सामने वाले को पांड केको भी दिखाना है तो वो अपनी तरफ screen है अभी लेकिन सामने वाले customer की तरफ window का screen करना है क्योंकि उसे तो उल्टा दिख रहा है जो सामने से देख रहा है ऐसी screen रखिए तो उसको screen को गुमानी के ज़रूदनी पड़ेगी अभी स्क्रीन ऐसे horizontal ऐसे रहने दोस्स कस्टमर को दिखाने के लिए बस आपको orientation चेंज करना होगा तो right click में जाना है display settings में जाना है right click display settings याद रखिए display settings के अंदर यहाँ पे आपको एक landscape orientation दिखाए दे रहा है देखिए display orientation उसके अंदर landscape की जगर अगर आप यहाँ पे landscape flip करोगे तो screen उल्टा हो जाएगा सब कुछ उल्टा मैं भी उल्टा राइट मैं नहीं उल्टा हूँ लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ बता रह रखना है रिवर्ट करना है वह आपकी मर्जी तो यहां से आप उससे क्या कर सकते हैं फिलिप कर सकते इवन आप पोट्रेट भी कर सकते हैं देखिए पोट्रेट इस तरफ से इस तरफ से ऐसा देखना पड़ेगा मुझा रखना पड़ेगा आपको इसी display settings के अंदर आपको नीचे मिलेगा जहां पर हमने orientation देखा था उसी में आपको graphics setting मिलेगा जो की काफी interesting है इसके बारे में आपको पता होना चाहिए इसमें क्या होता है कि जितने भी app install है उनको आपको graphics कैसे देखिए find app list select it then choose the custom graphics setting for it custom graphics setting मतला आपको इसको graphic कैसे use करना है तो यहां पर देखो camera क चूजे Microsoft store के लिए भी सब के लिए आपको यहां पर दिखाए देरा है लेकिन मैं चाहता हूँ यार इसके लिए जो है ना movies and TV इसके लिए graphic जो है ना मैं चूज करना चाहता हूँ मैं क्लिक करूंगा option में जाओंगा और मैं बूलूंगा कि high performance जब मैं high performance लोंगा तो अपको के लिए इसे assign किया है तो आप यहां से ग्राफिक भी select कर सकते ग्राफिक के बारे में जानकारी होनी चाहिए क्योंगा अगर आपका ग्राफिक काड है तो आप इसे कैसे अप्लिकेशन के लिए high performance के लिए अब बढ़ते सेटिंग नमबर 18 में Windows E मैं प्रेस कर रहा हूँ और रैट लिक किया और रैट लिक करने के बाद यहां पे properties option जो रहता है या अल्ट एंटर भी आप प्रेस कर सकते है इसका properties लाने के लिए इसमें मैंने hidden option चूज किया देखिए फाइल हाइड करने के लिए simple है जो भी फाइल है उसे select करो hidden option चूज करो apply करो और continue करो यहां पे ok करो यह फाइल हाइड तो मैंने कर दी है इसका property change हो गया लेकिन यहां से हट नहीं रही दिख रही है तो उसके लिए आपको जाना का आपको view पे click करना है उपर आपको दिखा hidden items तो यह देखिए hidden items मतला अभी आप यह फाइल नहीं देख पाऊगी और दुबारा अगर मुझे फाइल को show करना है तो मैं view में show में hidden items को click कर दूँगा जैसे मैं click करूँगा यहां पे आप नीचे scroll करके आईए यह देखिए file दिखाए देए तो यह file hide होती है show होती है य Windows 10 में view में यहां पे देखिए do not show hidden files and folder यहां से जाना है Windows 10 में यह वाला dialogue box मिलता है file options में याद रखिए तो दोनों तरीके मैंने आपको बताए file कैसे hide करना है आपको idea आ चुक होगा अब आगे की setting यानि setting 19 की तरफ बढ़ते है अब क्या होता है कि बहुत बार मेरे पास files इस तरह से रहती है download folder में फाइल से और मैं जान नहीं पा रहा हो कि इसका extension क्या है इसका extension क्या है तो file का extension यहाँ पे show नहीं हो रहा है तो view में जाओंगा और यहाँ पे show में आपको एक option मिलेगा file name extension एक option मिल रहा है यहां पर file name extension पर click कीजिए जैसे आप click करोगे यह देखिए यह word की file है नीचे भी आप देख सकते यह zip file है यह .gpz file यह .pdf अब दिखाए दे रहा है यह .pptx file है तो हर एक file के साथ उसका extension यहां पर display होगा view में show में यहां पर option मिलेगा और windows 10 में आपको वही file options में जाकर ही आपको यहां पर view में मिलेगा hide extension known files यह जो चेक रहेगा इसे अंचेक करना देगा बस आपको अंचेक करते ही यहां पर क्या मिलेगा आपको वह extension show होगा अब बढ़ते setting number 20 की तरह अब क्या होता है मेरे पास बहुत सब्सक्राइब में बहुत सरी फोल्डर या फाइल है एक सब मुझे चार पास फाइल से आप यहां फोल्डर सिलेक करने हैं तो मैं क्या करूंगा view में जाओंगा यहां पर show में जाओंगा और item check boxes यह वाला option check करूंगा जैसे मैं इसे क्लिक करूंगा बेसीकली तो अभी आप देख सकते हर एक फोल्डर के आगे यहां पर check box आ रहा है मैं इस वाले फोल्डर को सिलेक करना चाहता हूं इस वाले फोल्डर को सिलेक करना चाहता हूं एसे मैं multiple फोल्डर यहां पर सेलेक्ट कर सकता हूं किसकी मतलब से व्यू में शो में यह जो है आइटम चेक बॉक्स किसे अगर मैं आउन करता हूं अगर मैं इसे निकाल देता हूं तो यहां पर मुझे एक एक करके करना पड़ेगा सो अब बढ़ते हैं सेटिंग नंबर 21 की तरफ अब इस सेटिंग में दिखिए यहां पर सपोज मेरे पास बहुत सारे फोल्डर है जैसे AWS बिल्स करके यह फोल्डर है तो मैं इस फोल्डर को अगर ओपन करना चाहूंगा तो मैं डबल क्लिक का तो ओपन हो ज है और आपको options में जाना है options में जाने के बाद एक जो डायला बॉक्स आता है इसमें ही आपको एक option उपर दिखाए दे रहा है open each folder in the same window इसकी जोग आप open each folder in its own window इसकी separate window होगी let's apply it and hit the ok and now double-click it you can check it out यहाप एक नया फोल्डर open हो चुका है और पीछे आपका जो है न वो open है as it is यहाप नया फोल्डर राइट यहाप नया फोल्डर इस तरह से open हो जाएगा क्योंकि हर एक फोल्डर अपना एक separate window open करेगा जैसी मैं open करूँगा यहापे so got it अब बढ़ते tips no.22 कि तो मुझे क्या होता है कि हर एक फोल्डर को open करने के डबल क्लिक करना पड़ रहा है तो मैं क्या करूंगा यहापे मैं सिंपल है यहापे settings फिस से कर लूँगा वही डायला बॉक्स आएगा इस डायला बॉक्स अंदर मैं single click to open an item इस पे click करूंगा apply करूंगा and let's check it out मैं इसकी इस तरह से आप सिंगल क्लिक से ही item को open कर सकते item से मेरा मतलब है folder file याद रखी सिंगल क्लिक का मतलब मुझे ज्यादा यूजर नहीं लगता है लेकिन आप यह सेटिंग यहां से कर सकते हैं अगर किसने यह सेटिंग करके रखे आपके computer में तो यहां से जाकर आप उसे डबल है आपकी computer की folder में आपकी तो सेटिंग बदलना मुश्किल है मतलब समझ गया है फिला यहां पर देखिए यह हो गया आपका double click का मैंने setting लाकर रख दिया वापीस ओके अब बढ़ते नेक्स सेटिंग की तरह सेटिंग नमबर 23 सबके काम की है जैसे मैं download folder में आता हूं यहां दिख रहा है तो मैं यहां पर फोल्डर के अंदर क्या है वो नहीं दिखाना चाता हूं कभी हम फाइल से ओपन करते हो जिसका थम्निल भी हो रहता है तो ऐसे यह सारी चीज़े दिखाई देती तो मैं बस icon दिखाना चाता हूं तो यह setting सीख लो ओके यहां पर क्लिक करना है यहां पर options में जाना है options में जाने के बाद यहां पर आपको view पर क्लिक करने के बाद पहला option आपको लेना है always show icons never thumbnails apply apply करते ही यहां पर बस icon ही show होंगे thumbnails अंदर कुछ नहीं दिखाए देगा तो आप यह काम की चीज़ करके रहो जब आप किसी के सामने आपकी फाइल सोपन कर आपको पता ना चले फोल्डर के अंदर क्या अभी कुछ नहीं पता चल रहा है तो इसे अंचेक में करूंगा तो इस फोल्डर के अंदर क्या है वैसे मेरा कोई यह पर ज्यादा नहीं है तो देखने दो कोई problem नहीं लेकिन आप कर सकते हैं ऐसा कुछ important अंदर जो भी फोट जैसे मैं चाहता हूँ कुछ है कहते के इंदर तो मैं सेर्च करूंगा है लेकिन उसा फाइल के और पे मुझे फाइल को सर्च करना बाद है एक कॉंटेंट है मेरा नाम चुछ भी है तो अब क्या कर वे उसके लिए वह क्लिक करना में क्लिक आइए ज्टेक्स मैं पूर शॉ यह अगर uncheck है तो इसे check कीजिए फाइल names and contents contents भी है उस फाइल में contents भी जाकर ढूंडेगा हो और वो content भी मिल रहे है तो वो directly फाइल बदाएगा तो फाइल का नाम वो नहीं रहने दो सतीश देखिए सतीश अभी मैंने सतीश लिखा खाली वो सारी फाइल से आपको दिखाए द इसका मतलब यह है राइट सो यह काम की चीज याद रखिए सेटिंग नमबर 25 की तरफ बढ़ते हैं आपको प्रिव पें के बारे में बताने हो लगा यहां पे विव में आपको शो में एक प्रिव पें ऑप्शन मिलेगा यह दिखिए प्रिव पें मैं अगर आन कर लिता बिसिकली सारे कंटेंट यहाँ पे आपको प्रिव दिखाई देते है यहां फिर आप प्रिव नहीं चाहते तो कुछ औरते हैं जैसे कि यहाँ पे व्यू में जलंद शो में जलो आप चाते हूसका डिटेल या बारा जो सेटिंग नॉंबर 26 कि तरफ बढ़ते है अब बहुत सरी बार हम क्या करते हैं डाउनलोड फोल्डर में धेर सारी फाइल डाउनलोड कर लेते हैं लेकिन क्या होता है नहीं जो फाइल लेटेश हमने डाउनलोड की वो हमें मिलती ही नहीं है तो उसके लिए यहां पर एक option है sort में sort में हमेशा आप date modify यहां पर रखो date modify रखते ही जो हमने recent फाइल बनाई या डाउनलोड की है वो यहां पर date की इसाब से आ जाएगी और दूसरा है कि अगर आपको फाइल group wise करना है जैसे group by आप क्या करना चाहते आप करना चाहते group by type या यहां पर आपको Photoshop की फाइल दिखाए दे रही नीचे आ जाओगे तो यहां पर जीप फाइल दिखाए दे रही है यहां पर आ रहे तो JPG फाइल दिखाए दे रहे है तो सारे फाइल ग्रूप हो जाएंगे तो यह group by काम की चीज़ है याद रखिए group by आप कैसे type मतलब document wise की कर सकते हैं लेकिन date modify अगर आप रखते हो तो जो recently मैंने डाउनलोड की फाइल से वह उपर आपको दिखाए देगी तो यह sort and group by आपको यह setting no.26 पर पता होना चाहिए 27 की तरब बढ़ते है अब यह setting no.27 जो ने Windows 11 में यह पहले बता दे तो Windows 10 में नहीं क्योंकि Windows 11 में उन्होंने इंट्रूडस किया tab यह पर डाउनलोड है मैं यह पर एक और टैब उपन करना चाहता हो जैसे मैंने प्लस पर किक किया यह देखिए एक और टैब और इसमें कोई और फोल्डर में उप उपन करना चाहता हो एकसल फाइल इसमें जाओंगा इसमें डॉक्यमेंट्स उपन करना चाहता हो डॉक्यमेंट्स आप देख सकते तो यहां पर आप जैसे क्रोम ब्राउजर में अलग-अलग टैब उपन करते हैं वैसी यह पर टैब आ रहा है तो यह टैब इन्होंने Microsoft ने सब्सक्राइब के लिए और आप इसे और भी एक्स्प्लोर कर सकते इस टाइब के पर मैंने आइडिया दिए अब बढ़ते सेटिंग नुबर 28 में मैं आपको कुछ खास बात बताने हो वह यह कि अगर आपको कोई भी फाइल डिलीट करनी है तो आप बोलोगी यह पता है आ कि तरह से चलीकर डरायज याद रखें अगर आपको पौनायट करना है अगर मतलब क्या यह प्रेकर करौ कि हैं पर यहां पर क्लिक करके आप इस फाइल और तो यहाँ से रिस्टोर हो गया दुबारा आपके उस फोल्डर में आ चुका है MP-Folder में तो आप कोई भी फाइल डिलीट करते हो खली कीबोर से तो वह टेंपररे डिलीट होती है रिसाइकल विन में चाहती है याद रखना है और रिसाइकल बिन से आप उसे रिस्टोर भी कर पर स्कते हैं लेकिन आप दिलेट करते हो सो फाइल होती है इसको रिकॉबर करने के तरीख के हैं थोड़ा से टेक्निकल है लेकिन यह फ Are under-delницले लुए तो उसको रिकवर करने के लिए के लिए आपको कब Divine करने के लिए ए इस्टेमाल करना पड़ता है उसके प्लस डिलिट शिप बटन दबा की डिलिट करेंगे तो क्या होता है अब बढ़ते हैं सेटिंग नमबर 29 के तरह अब इसमें डिलिट तो हमने जान लिए लेकिन एक पात रखो आपने जैसे मैं इसे डिलिट किया तो यह डायरिक डिलिट हो रहा है आप कभी नहीं गए होगे लेकिन मैं आपको बताता हूँ यहाँ जाओ अब यह पूछ रहा है कि रिसाइकल बिन कोन से स्टोरेज ड्राइव के उपर आपको रिसाइकल बिन लोकेट करना है तो मैं चाहता हूँ कि यह द्राइव पे जाओ तो यह पर कितनी फ्री साइज है व दूसरा डून्ट मूव तो रिसाइकल बिन रिमुफाइल इमेजटली वें डिलेट तो यहाँ पर यह ऑप्शन चेक ना कीजिएगा अगर आप यह ऑप्शन चेक करते हैं यह पर्मान डिलीट हो जाता रिसाइकल बिन में जाएगा ने डिलीट बटन दबाने से यह एक जोता हूँ अब मैं जैसी इस फाइल को पहले रिस्टोर करो का पर गया हो रिसेकल बिन में जाओ एक फाइल मेरी यह पढ़ी है रिस्टोर इस आइटम रैट रिस्टोर कर दिया है आप अभी मेरे पास वह आ चुका यह रहा मैं अभी इसे डिलीट करता हूं तो अरिशूर आपनी जानी होगी जो भी आप देख रहो तो यह वीडियो तो आगे चलते रहेगा लेकिन आप तक वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजियो और साथी में चैनल पे नए मेमान हो तो सब्सक्राइब कीजिये और मेरी टीचिंग स्टाइल अगर आपको पसंद है और आप जो आप घर बैटे-बैटे सीख सकते मेरे अप्लिकेशन के उपर इनएप वीडियो डाउनलोड के साथ जिया और कुछ कोर्स के ई-book मेलेंगे सारी चीज़े आपको डिस्रिप्शन में मैंने अप्लिकेशन के लिंक दिये या फिर प्ले स्टोर पे जाके आप स्कील कोर्स स मैं रख रहा हूँ फिलाल आपके लिए डेमो कोर्स भी हो जाएगा और मैं चाहता हूँ कि यार टेकनालोजी के साथ लोग आगे बढ़े इसलिए या पर मैंने चैट जीपीटिन एकसल कोर्स बहुत ही कम फीज में रखा है तो आप बोलोगे फ्री रख देते लेकिन फ्री िगी स्किल कोर्स एप्लिकेशन के उपर ही एक बात और बताना भूल गया था मैं यह बता देता हूँ ये notes आपको मिलेंगे कहाँ पर आपको जाना है skill course application में home tab में study material section मिलेगा study material के अंदर youtube channel practice file ये folder मिलेगा और उसी के अंदर complete technology channel practice file folder मिलेगा और उसके अंदर आपको मिलेगे ये 50 setting के notes जासे आप pre में इसे download कर सकते ये step by step मैंने notes भी बनाया हैं तो जरूर चेक आउट कीजिएगा फिलाल तो next setting की तरफ बढ़ते हैं अब ये जो setting है ये real problems related है जैसे आप example ले लो कि आपने 2-3 video editor या फिर video player install किये या फिर 2-3 pdf reader install किये तो उसमें क्या होता है जैसे आपको यहाप एक pdf file दिखाए दे रहे है उपन भी जो basically वो change करना है मुझे तो मैं कैसे change करूँगा मैं आपको दिखाता हूँ इसकी उपर आपको right click करना है right click करने के बाद आपको जाना है यहाप पर properties में और यहाप एक option है change आप ये Adobe में नहीं open करना चाहते हैं और pdf reader में जाते है तो आप change कीजिए और यहाप देखिए आप मेरे पास ये pdf आज जाए ले आप Google Chrome में default open करना चाहते है तो यहाप वो सारे application की लिंक आ जाएगी जिसमें ये pdf file open हो सकती है याद रखिए तो आप उसे select कर सकते हैं तो आपकी मर्जी है इसकी जुरूद पढ़ती है जब आप multiple video player या multiple PDF reader इंस्टॉल करते हैं फिलाल मैंने Adobe एक्रोपेट PDF में रखा इसमें प्रॉपर open होता है और इसे click करके मैं इसे set default करूँगा तो यह सारी PDF फाइल जो है मेरे computer में वो सारी की सारी direct लिए open करती ही Adobe एक्रोपेट reader में open हो जाएगी और यह ऐसा certificate है जो कि आपको course completion के बाद मिलेगा हमारे application पर course complete करने के बाद फिलाल आगे बढ़ते हैं अब setting number 31 में मैं आपको बतना है वाला हूं जैसे इस file के उपर मैंने right click किया और इस file के उपर right click करने पर properties में जा रहा हूं properties में जाने के बाद यहां पर आपको एक security section मिल रहा है security section में होता क्या जारा धान से दिखिए आपके जितने भी user है आपके इस computer में अलग-अलग user आपने multiple बना है तो आप चाहते कि यह जो multiple user है इसमें मैं कुछ लोगों को यह जो file है मेरी वह allow नहीं करना चाहता हूं setting number 32 सबके लिए है अगर आप computer में daily काम करते तो night light on कीजिए आप evening में तो night light on कीजिए उसका schedule अप करके रख सकते कैसे आपको search करना है night light बस आप इतना है search कीजिए windows 10 11 में night light आपका setting यहाँ पे दिखाया देगा आप यहाँ पे turn on करके रख सकते आप यहाँ पे turn on करके रख इसे continuously क्योंकि basically night light मतलब क्या होता है कि night view में आपके computer में जो blue light है वो बंद हो जाती है तो यह दिखे turn off में करता हो यहाँ पे जादा कुछ फरक आपको नेजर नहीं आएगा screen recording में लेकिन turn on और turn off करके आप देख सकते या इस light को आप यहाँ पे schedule भी करके रख सकते है schedule मतल की जो light है वो switch होनी चाहिए मतलब night light में switch होना चाहिए जो कि blue light बंद हो जाती है जाता स्याथ blue light यहाँ पर रेश्टिक होती है तो आपके आखों के लिए softness रहता याद रखिए तो इसलिए night light के लिए आप यह आपर timing दे सकते कि 7 बज़े के बाद यह turn on हो जाए automatically तो यह भी ज़रूर यह setting करके रोखो अपने computer में अपने आखों का care करने के लिए इसे जरूर कीजिए setting number 33 की तरफ बढ़ते है अब यह setting भी उतनी ज़रूरी यह power option setting उसके लिए आपको control panel में जाना है तो control panel में कैसे जाएंगे start R याने कि window R बटन दबाईए run में control लिखिए control panel में आपको मिलेगा power options यहाँ पे click कीजिए जैसे आप click करोगे यहाँ पे balance और power से और मेरा balance चालूए यहाँ पे जाकर change plan settings कीजिए और यहाँ पे ध्यान दीजिए turn off the display जब आप computer use नहीं कर रहे हो तो वो तीन मिनिट के बाद बंद हो जाएगा इससे आपका जो monitor ना ज्यादा benefit जब आप तीन मिनिट यूज नहीं करोगे continuous तो यह power save mode पे चला जाएगा put the computer to sleep sleep भी रख सकते आप computer sleep हो जाएगा directly sleep से तो ज्यादा power save होता है सारे application आपके as it is run होते computer सो जाता है तो sleep के बारे में अलग सा मैंने एक video बनाया कि वाई detail तो फिलाल वो देख लो आप उसका video आपको learn more channel पे मिल जाएगा फिलाल यहाप आप रख सकते हैं इससे अलग-लग setting और save changes करते ही आप जब computer इस्तमाल नहीं कर रहे हो तो यह power saving mode चालू हो जाता है तो यह काम की setting है setting number 34 की तरह पर पर सेटिंग नमबर 34 में मैं आपको बताने यह लोग system का performance increase करने के लिए आपक को यहाँ पर लिखना है percentage 10% यह क्या है एंटर कीजिए इसे लिखे percentage 10% लिखे एंटर कीजिए temporary फाइल को डिलीट करने का काम करता है यह सभी फाइल को सिलेक कीजिए shift डिलीट मार दीजिए और यह 29 items है सभी फाइल यह डिलीट हो रहा है कुछ फाइल से यहाँ डिलीट भी डिलीट कर देगा और आपको डिलीट करते रहना है जिससे space खाली होता है और आपका performance computer का आपका मतलब computer का performance बढ़ता है right computer का बढ़ेगा तो आपका बढ़ेगा automatically cdc बात है setting number 35 अगर आपने file explorer open किया windows e यहाँ पे और मैंने edge drive कोई भी drive एक select किया और इसके अंदर की जितनी भी subfolders से मैं एक साथ देखना चाता हूँ subfolders सारे के सारे तो मैं num lock प्रेस करूंगा और जो num lock प्रेस करने के बाद ध्यान से दिखिए number lock प्रेस करके number lock के साथ मैं multiplication वाला sign इसे बोलते हैं वो प्रेस करूंगा तो यहाँ पे देखिए subfolders सारे के सारे open हो रहे हैं automatic open हो रहे हैं तो मैं इसे बंद कर देता हूँ यह बहुत टाइम लगाएगा क्योंकि मेरे बहुत सारे folder है उसमें तो subfolders एक साथ open करने के लिए आप उसका इस्तामाल कर सकते हैं यह आपे control लिख देना है देखिए control panel में आपको जाना है control panel में आपे programs and features यह दिखाए देगा control panel में programs and features में जहिए और जो application नहीं चाहिए uninstall button select कीजिए uninstall कीजिए आपे धेर सारे application तो जो जरूरी नहीं वो ही delete कीजिए जो जरूरी वो मत delete कीजिए वो तो आप समझदार हो setting number 37 setting number 37 में control panel में ही रहना है आपको control panel में ही रहना है लेकिन control panel अगर ऐसा दिख रहा है तो पहले इसे category की जग यहाँ पे आपको small icons या large icons भी ले सकते हैं और इसमें मैं आपको बताने हो लो system backup system backup करने के लिए आपको आना है backup and restore option में यहाँ पे click करना है और उसके बाद यहाँ setup backup option दिखाए दे रहा है यह setup backup इसलिए करके रखना है अगर आपको लगता है कि यार आपके computer में कुछ गडबड हो जाए आगे चलकर और आपके सारे applications और प्रॉपरली इंस्टॉल ले तो इसका एक backup आप बना सकते है याद रखिए यह देखिए यह आपे backup का location आपको पू आप यहां से लेके रख सकते हैं अगर आपके पास ज्यादा स्पेस है तो backup से लेकिए और आपको लगता है कि यार उसमें जो application बार बार इंस्टॉल नहीं करना है सारे तो backup लेकिए रखिए जिससे आप directly restore कर सकते backup restore कैसे करना है इसका भी वीडियो मैंने बनाया complete technology चैनल प माउस यहां पर क्लिक करो माउस का जो left button है उसको right करना है तो यहां पर क्लिक करो मतलब left यह देखिए switch हो गया अब मैं right click करूंगा तो left button perform करेगा अब मुझे यहां पर right click करना पड़ेगा apply करने के लिए right और मैं left button click करूंगा तो यहां खुट try करेगे तो पता चलेगा कितने फास से होना चाहिए slow मत रखो इसे slow करोगे तो आप slowly double click करोगे ने का भी और एक थोड़ी देर बाद तो तूरंद double click होगा यह fast भी मत रखो क्योंकि बहुत fast double click करना पड़ेगा जिससे mouse खराब हो जाएगा मतलब double click मतलब क्या जैसे folder open करना है यह वाले open करना है पॉइंटर ऑप्शन भी है विल भी है लेकिन सारी चीजे मैंने complete technology पर बताई है इतनी सारी detail सेटिंग अभी मैं माउस की नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने बस माउस की बेसिक सेटिंग का और कर लिए डीटेल वीडियो आपको complete technology जैनल पर मिल जाएगा इस्क्रिप्शन में लिंक दे दोंगा mouse setting का डोंट वरी अब बढ़ते है next setting की तरब जो की है keyboard setting नमबर 39 यहां पर आपको keyboard भी मिलेगा control panel के अंदर की बोड मिलेगा की बोड में क्या है अभी यहां पर repeat delay और repeat rate ऐसे दो option है अभी repeat rate में मैंने slow करके रखा है पहले से तो अब मैं A type करूंगा तो यहां पर कितना slow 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 ए टाइप हो रहा है मैंने preview दीखा है आपको यहांपे दीखिया अब मैं इसको थोड़ा से फास्ट कर देता हूं और पूरा फास्टी कर देता हूं और मैं अभी यहां जो आने वाल है उसे थोड़ा टाइम लगेगा और उसके बाद आगा क्योंकि यह मैंने लॉंग किया है मैं इसको इतना रखूंगा इसको थोड़ा सा इसको फास्टी रखो तो यह इसके सबसे रखो और कि करसर जो ब्लिंकिंग है की बोर्ड का मतलब जो करसर हमारा ब्लिंक ह करसर ब्लिंक होगा तो ना फास्सर है उसका मेडियम स्पीड रखके आप उसे रख सकते हैं तो इस तरह से की-बॉर्ड सेटिंग है अब बढ़ते सेटिंग नुबर फोर ही की तरह मैं आपको desktop icons रिल्टरी सेटिंग बताऊंगा बेसिलिक क्या क्या देखिए तो यहां पर राइट लिक करने के बाद यहां पर वीव ऑप्शन आता है वीव ऑप्शन में यहां पर शो डेक्स्टॉप आईकोन जो है डेक्सटॉप की आईकोन घायब होंगए smart like क्या करो Всемple है उसके अलावा यह तो ख absolument मैं इस आईकोन को यहांप लाकर खीच रहूं लेकिन यह नहीं आरहा है नहीं आरहा है स्का का reason क्या है right click करो व्यू में जाओ और यहां पिदेखो व्यूमें क्या किया है इसे auto arrange रखा है auto arrange को हटा दो और मैं इसेacing ड्रैक करता हूं यहां पे आरा है क्या बात है right इस तरह से आ रहा है सो यह auto arrange भी जुरुरी होता है Auto arrange करोगे तो कर सकते इसको रिफ्रेश तो ठीक है सौट कर सकते साइज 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 सौट बाइटम सौट बाइन नेम वाइज सौट हो जाएंगे यहाँ सेटिंग नमबर 40 थी अब बढ़ते सेटिंग नमबर 41 कि पर अब यहाँ पर नीचे दोनों के बेच में नहीं आएगा यह तो उप लाइन में आ जाएगा अगर मैं यह भी हटा दू तो यह बीच में भी आ सकता है यह दिखिए दोनों के बीच में भी आ सकता है सो अलाइन टू ग्रीड क्या करता है यह तो उपर ने तो नीचे सो यह सेटिंग सीख लो यहाँ पर सेटिंग नमब 42 की तरब बढ़ते हैं बन करके रखा है अब मैं एक साथ टेंपरी मिनिमाईज करना चाला कोई आ गया है तेंपरी मिनिमाईस नहीं करना चाला मतलब बनी मिनिमाईस और मैकजिमाईस तो विंडो जैसे आप छोड़ दोगे पूरे वापीस पूरे पूरे अप्लीकेशन वापीस आजांगे इसके यह application दिखाए देंगे, यह देखिए, विंडोज कोमा, टेंपररी गायब, छोड़ दिया, आ गया, गायब, शो, गायब, शो, विंडोज कोमा, इंट्रेस्टिंग है, याद रखिए यह, यह इसलिए है, क्योंकि आपको टेंपररी उसे minimize करने है, तो इसका इस्तमाल कीजिएगा, setting number 43, की बारी है, अभी setting map को बताओ, कि आपको कुछ content website से copy करने, जैसे मुझे यहाँ से यह content copy करना है, नीचे मुझे description से यह content copy करना है, तो मुझे अलग-अलग content copy करने है, और paste करने है, नोटपैड में गिरा, तो उसके लिए आप क्या करो, सबसे पहले यह आप देख सकते है, windows भी प्रेस करो, windows भी प्रेस करती है, यह clipboard आ जाता है, अब मैं क्या करता हूँ, suppose मैं यह content copy करता हूँ, copy, right, copy करने के बाद, अगर मैं इसे notepad में paste करना चाता हूँ, तो मैं यहाँ पे notepad start करूँगा, paste कर दिया, अब इस content के बाद, मैं दुबारा अभी यह content को copy कर लेता हूँ, यह content, ctrl-c, copy, अब मैंने यहाँ पे इसे paste कर दिया notepad, चलो paste हो गया, copy, paste, copy, paste हो गया, अब नोटपड के थुरी size कम कर देता हूँ, अब यहाँ पे दोनों content आ चुके, लेकिन मैं उपर वाला content है, दुबारा नीचे रखना चाता हूँ, तो मैं दुबारा copy नहीं करूँगा, मैं Windows V प्रेस करूँगा, यहाँ पे आप जितनी भी copy करोगे ना items, यह इस clipboard में temporary store होगा, यह clipboard है basically, याद रखिए, यह clipboard में temporary store होता है, यहाँ से आप directly paste कर सकते हैं, जैसे इसमें आए, Windows V प्रेस कर दिया आपने, और यहाँ से आप चाते कि यह sentence दुबारा चाते, तो यह sentence दुबारा आगे, Windows V प्रेस करोगे, आपने के लिए कापी इंट्रेस्टिंग है, Windows V clipboard, सेटिंग नमबर 44 की बारी है, साथी में आपने यह जो काम किया, इसका आपको एक screenshot लेना है, या कोई website है, उसके उपर का आपको एक screenshot लेना है, यह जैसी यह screenshot आपको लेना है, Pictures के अंदर Screenshots नाम का एक folder मिलेगा, जिसमें आपको अभी लिया हुआ screenshot मिल जाएगा, यह देखिए, आप कोई भी screen का quickly screenshot ले सकते हैं, Windows Print Screen, यह याद रखिए, देखिए, मैंने अभी फिर से दबाया, यह आपर आ गया, अब बढ़ते सेटिंग नंबर 45 की तरफ, जिसमें मैं आपको फिस से screenshot ही बताने हो लेकिन यह screenshot जारा अलग सा screenshot है, मतलब क्या है मैं बताता हूँ, यहाँ पे आपको क्या करना है, Snipping Search करना है, जैसे आप Snipping Search करोगे, यह देखिए, Snipping दिखाए दे रहा है, Snipping Tool आ गया, इस पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे आपको New Option दिखाए दे रहा है, क्लिक कीजिए, और मैं यहाँ पे जितना चाहिए, उतना ही screenshot ले सकता हूँ, जैसे आप देख सकते हैं भी, यहाँ पे कुछ pop-up भी आ रहा है, और मैं इतना पार्ट सेलेक करना चाहता हूँ, इतना ही, तो यह इतना ही screenshot आ जाएगा, मेरे Snipping आप के अंदर, अब इसमें मैं चाहिए तो highlighter यूज़ कर सकता हूँ, यह उपर देखिए highlighter भी है, marker भी है, तो मैं marker लेके, सपोज इसको mark करना चाहता हूँ ऐसा कि यह read करो, या फिर highlighter लेके मैं इसको highlight करना चाहता हूँ, तो ऐसे use कर सकता हूँ, और फिर मैं इसको copy कर सकता हूँ, या फिर मैं इसको save भी कर सकता हूँ, तो यह snipping tool ज़रूर यूज़ कीजिए, एक setting ही है ना, बिसिकली स्क्रीन शॉट से रिलेटर, अब बढ़ते हैं setting नमबर 46 कि अब मैंने स्क्रीन शॉट तो बताया, लेकिन स्क्रीन रेकॉर्डिंग बता ना भूल गया हूँ, नहीं बूलूँगा, इसमें बता हूँगा, विंडोज जी प्रेस करो, यहाँ पर रेकॉर्डर बटन आ रहा है, यहाँ पर क्लिक करो, जैसे आप क्लिक करोगे रेकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगा, मतलब आप यहाँ पर स्क्रीन रेकॉर्डिंग कर सकते, यह देखिए रेकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया, तो कोई application, web browser कुछ भी open करो लेकिन या पे उसके उपर ही recording करो तो आप setting number 47 की तरब बाते हैं 47 में थोड़ी से interesting है, useful है लेकिन इसे तभी करो जब जरूरत है पहले हम भी बता देता हूँ यह bitlocker से related यानि कि कोई भी drive जो की important है आपका उसे आप lock कर सकते है इसके उपर आपको right click करना है right click करने के बाद turn on bitlocker bitlocker यह जो है option यह आपको allow करता है drive को lock करने के लिए password protected drive यहापे password protected drive बन जाएगा अगर आप यहापे password दोगे, next करोगे, इसे lock करोगे हाँ, अगर आप password भूल जाते हो तो यहाँ पर एक key की जरीए आप उसे unlock कर सकते है लिकिन password भूलना नहीं है अगर आप lock करते हो इसे तो और इसकी उपर एक detail video बना है complete channel पर जिसकी link मैप को description में दे दूँगा, ज़रूर check out अब बढ़ते सेटिंगे, इसमें हमें क्या करना है बस यहाँ पर मैं start में जाओंगा, phone link सर्च करूंगा और phone link सर्च करने के बाद हमारा जो भी phone है वो हम यहाँ पर link कर सकते हैं मैंने अल्रडी link किया है, यहाँ पर आपको कुछ photos भी दिखाए दे रहे हैं लेकिन मैं उसे blur करूंगा, important रहेंगे तो messages भी यहाँ पर आपको दिखाए देंगे और आप प्रिसेंट जो call किये है, phone calls वह भी आपको आए या आपने किये, वह भी यहाँ पर आपको दिखाए देंगे messages दिखाए देंगे, photos दिखाए देंगे, सब कुछ आपको दिखाए देगा, लेकिन इसके लिए आपको phone को पहले connect करना पड़ेगा, तो करना क्या पड़ेगा, आपको phone link नाम से related एक Android app भी मिलेगा play store पे, जो कि Microsoft की तरब से उसे भी आपको mobile में download करना पड़ेगा, और दो मैं link new device करता हूँ, तो यहाँ पर आपको इस तरह का pop-up आजाएगा, आपको Android select करना है, फिर I have a link, Android select करने के बाद आपको यह पर login का pop-up आएगा, Microsoft का account login कीजिए, फिर उसके बाद आपको login करने के बाद आपके app के उपर app भी install करना है, और यहाँ पर QR code आएगा, जो app से scan क करने के लिए पूचा जाएगा, तो इसे आप scan करोगे, और कुछ permission अलोग करोगे, तो directly आपका phone link होगा, और आप यहाँ से भी call लगा सकते है, यहाँ से बात कर सकते है, messages पढ़ सकते है, सब कुछ कर सकते, तो एक interesting tips है दोस्तों, जरूर ट्राइ कर लेना, इसे phone link करना, हमें पता होना है चाहिए, तो यहाँ पर right click कीजिए, task bar के उपर और task manager लगी है, या control, delete button प्रेस करके भी आप task manager open कर सकते है, सारे task यहाँ पर बताता है task manager, भाई आपका CPU कितना यूज़ हो रहा है, कौन कौन से applications on है, फिर 95% memory यूज़ हो रही है, भाई, memory बहुत ज्यादा यूज़ हो रही है, बहुत सारे application चालो है, यह जो camera चल रहा है यह भी इधर connect करके रखा है, screen recording का software भी चालो है, बहुत कुछ चालो है मैंने, recording का software चालो है, basically इन सारी चीज़ों के यूज़ से यहाँ पर memory यूज़ दिख रहा है, कौन क्या कितना कर रहा है, तो यहाँ पर जो किये setting number 50, लेकिन उसके पहले मैं एक बार फिर से बताना चाहूँगा, इस वीडियो को बनाने के लिए मैंने बहुत मेनत ले, मैंने continue recording किया, मैंने 8 बजे recording चलो किया था, आप 9.30 हो गया, बीच में अभी cutting भी करना पड़ेगा, बहुत सारी मेनत रहती दोस्तों, तो भ वाटसप पे, ज़रूर शेर करो, साथ है में मेरा application description में check out करो, तो application के उपर धेर सारे आपको courses मिलेंगे, जहापे आपको घर बैटे बैटे आयूसू certificate भी मिलेगा, course completion का certificate है, in-app video download है, बहुत सारी advanced videos है, जो कि आपको apply classes पे कहीं पे सीखने नहीं मिलेगी है, मैं guarantee देता कुछ भी सवाल है आपको तो आपको वाँ पे chart section में भी पूछ सकते हैं, so that's it, मैंने application के बारे में बताया, सब कुछ बताया है, skill course application का जो courses है, आप desktop पे देख सकते है, skill course website पे ही, तो वो भी आपको वाँ पे application पे website का details भी मिल जाएगा, सारी चीज़े मिल जाएगी, फिला ना है, run में, एक गंटे के बाद, automatic computer shutdown करना है, जैसे आप अपने TV को करते हैं, आप TV में कोई movie लगा है, लेकिन आपको लगता है, सोने वाले याप, आपको पता नहीं, TV बंद होना चाहिए, automatic एक गंटे के बाद, तो timer लगा दे, तो वैसे computer को timer लगा दो, run command में आपको क्य minus T, तो यह क्या होता है, minus S, यहाँ पर आपका रहेगा, seconds में time, और 300 seconds, time समदेंगे, तो 300 seconds के बाद यह computer क्या होगा, यहाँ पर right side में आपको एक message भी आएगा, कि भाई, पाच मिनिट के बाद, तो यह computer बंद होगा, अगर आपको एक घंटे के बाद बंद करना है, तो 3600, जैसे आपने कुछ डाउनलोड के लिए रखा है, आपको लगता है कि भाई, यह computer एक घंटे के बाद बंद होना चाहिए, डाउनलोड हो जाएगा, एक घंटे के अंदर, तो आप यहाँ पर 3600 रखो, okay करो, एक घंटे के बाद यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा, यहाँ मतलब यह आप शट्डाउन माइनस ए लखो, और यह लोग आप कैंसल हो जाएगा, शट्डाउन स्पेस माइनस ए, कैंसल हो जाएगा, तो कैसे लगा दोस्तों यह सेटिंग का वीडियो, डेपनेटल आपको अच्छा लगा हो, तो लाइक, शेर और कमेंट, सब्सक्राइब जो भी है, सब कर दीजिएगा, मैं मिलूंगा कुछ और इंट्रेस्टिंग वडियो के अंदर, तब तक के लिए डिस्क्रिप्शन में हमारे अप्लिकेशन की लिंक है, चेक करना मत भूलिएगा, जहां पे आपको चाट जीपीटिन एकसल 9 रुपे में सीखने मिलने वाला ह तब तक के लिए अपना खयाल रखिएगा, सीखते रहिए, सीखाते रहिए, बाई बाई